Hello friends, welcome back to the channel again with one new tech video regarding Noise Colorfit Pulse. देखिए, noise Colorfit Pulse या फिर आप कोई भी स्मार्ट वॉच, उसमें जो आप चार्ज करते हैं, ठीक है, चार्जिंग के रिलेटेड मेरे कुछ क्वेरीज आए थे कि इनको कैसे चार्ज करना है, तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियोस ऑलरेडी बनाई थी। वहाँ पे मुझे कुछ व्यूअर्स ने पूछा था कि इसको चार्ज करने के लिए हमें कौन सा Charger को यूज़ करना चाहिए। जैसा कि आपको पता होगा, जब भी आप वॉच को परचेज़ करते हैं तो वॉच को परचेज़ करते वक्त तो आपको ओनली जो है एक डेटा केबल प्रोवाइड की जाती है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस डेटा केबल को यूज़ करके जो है आप यहाँ पे इसको चार्ज में करना है। और ये एक मैग्नेटिक है, इसका जो है एक प्रॉफिट आप जान सकते हैं या फिर इसका एडवांटेज मैं कहूँगा, इसको जब आप रॉन्ग साइड से इस तरह से अटैच करेंगे तो देखिए अटैच नहीं लेगी, ठीक है, ये इसे इसे जो है और दूसरे तरफ धकेल देगी, जैसा कि हमारा मैग्नेट में होता है, या तो हाँ ये सेम डायरेक्ट जैसे कि चुंबक में होता है ना, नॉर्थ नॉर्थ को टच नहीं करती है, साउथ साउथ को नहीं। देखिए तो जब भी इसको आप ऐसे लेके जाएंगे ना तो ये इसको टच नहीं करेगी, बट जैसे ही आप यहाँ पर इसको पॉजिटिव साइड करते हैं तो देखिए अपने आप जो है यहाँ पे इसे एक ये अटैच कर लेती है। तो ये एक इसमें प्रॉफिट लगा मुझे, एडवांटेज काफ़ी अच्छा लगा। रही बात इसको चार्ज करने के लिए, तो देखिए चार्ज करने से पहले यहाँ पे मैं थोड़ा अगर आपसे कहूँ कि अगर इसका रिलेटेड कोई इश्यू होता है कि लाइक आपकी वायर में कोई प्रॉब्लम हो रही है या फिर ये वायर ख़राब हो जा रही है, तो इसके लिए एक Universal Charger मतलब एडॉप्टर है, ये जो यूएसबी केबल एक यूनिवर्सल है जिससे आप किसी भी वॉच को जो है चार्ज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। रही बात इसे चार्ज करने के लिए, तो इसको चार्ज करने के लिए मैं अपने सैमसंग की जो है एडाप्टर यूज़ करता हूँ। इसका मैं अभी यहाँ पे आपको थोड़ा क्लोज से दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये जो मेरी एडाप्टर है वो नॉर्मल Charger है, और एक मैं आपको टिप्स दूंगा लास्ट में कि आपको कौन सा Charger यूज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें इनपुट वोल्टेज हंड्रेड से टू फोर्टी तक की है एंड ये फाइव एम्पियर की Charger है, ठीक है। तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं इसको चार्ज करने के लिए। इसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे वहाँ से देख सकते हैं। इवन जो है मैंने कुछ दिन पहले एक पेट्रॉन की डुअल Charger, ये तो मेरा सिंगल यूएसबी है, उसमें दो यूएसबी एक साथ आप दो डिवाइस को चार्ज कर सकते हैं, जिसका अनबॉक्सिंग ऑलरेडी मैंने किया है। आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दूंगा, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। इस एडाप्टर का इस्तेमाल करके मैं इसे जब चार्ज करता हूं तो हार्डली एक से डेढ़ घंटे में वो फुल्ली चार्ज हो जाती है और मुझे काफ़ी ऐसा कोई दिक्कत भी नहीं होता है। देख सकते हैं अभी भी जो है ये चार्ज है। रही बात अब इसमें कि इसको किस Charger से चार्ज नहीं करना चाहिए, तो देखिए अभी के जितने भी फ़ोन्स आ रहे हैं ना, सब में जो है फास्ट चार्जिंग का ऑप्शंस मिलता है, जो कि आपके फ़ोन के लिए तो काफ़ी एडवांटेज है, बट आपके वॉच के लिए वो सूटेबल नहीं है। क्यों? रीज़न है, जैसे कि हमारी जो वॉच है, वॉच की जो बैटरीज भी है वो काफ़ी छोटी होती है according to the phone. Phone में बैटरी बड़ी होती है, इवन उसमें उसमें हार्डवेयर सॉफ्टवेयर उस तरह से इनबिल्ट होते हैं कि वो फास्ट चार्जिंग ये एडाप्टर से बहुत तेज़ी से फास्ट निकल रहा है और वॉच उसको सॉरी आपका फ़ोन जो है उसको उसी तरह से कैप्चर कर रही है। But in this case watch में क्या होता है कि हमारी बैटरीज छोटी है एंड ये नॉर्मल बैटरी होती है, ये उस तरह से बनी नहीं होती है कि एक आपका फास्ट चार्जर को सपोर्ट करे। सो इसके लिए यहाँ पर मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप नॉर्मल चार्जर एडोप्टर का इस यूज़ कीजिए ताकि इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। ऐसा ना हो कि इसमें ज़्यादा जल्दी चार्ज करने के चक्कर में या फिर फास्ट चार्जिंग या फिर ज़्यादा वोल्टेज वाले आप एडोप्टर का यूज़ कर रहे हैं तो उससे क्या आपकी बैटरी इवन आपका वॉच भी डैमेज हो सकता है, इन केस में हो सकता है। क्योंकि कुछ कुछ ऐसे मैंने जो है इंफॉर्मे मुझे इंफॉर्मेशन जो है मिली कि जो फास्ट चार्जिंग से यूज़ करते वक्त जो है उसका कुछ डैमेज हो रहा है या फिर प्रॉपरली चार्ज नहीं है, ऐसा कुछ मेरे जो है फ्रेंड्स ने ऐसा मुझे बताया, ठीक है। तो इसीलिए मैं इसे शेयर कर रहा हूँ। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि नॉर्मल एडाप्टर का इस्तेमाल कीजिए। नॉट ओनली मैं यही कह रहा हूँ तो आपको यही करना है, आप नॉर्मल कोई भी कर सकते हैं। रही बात टाइप सी एक्सेट्रा, तो टाइप सी की तो यहाँ बात ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो है आपको जो है नॉर्मल केबल मिल रही है, देख सकते हैं यूएसबी टाइप बी है यहाँ पे, तो इसके नॉर्मल है और ये एक मैग्नेटिक है यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसका लिंक इसका लिंक दोनों एडाप्टर का एंड Universal Charger का नीचे दे दूंगा, एंड पेट्रोल का जो मैंने पीट्रॉन का जो डुअल केबल वाली जो चार्जर है उसका भी लिंक दे दूंगा, उसको देख सकते हैं। सो, इसको बेसिकली नॉर्मल चार्ज यूज़ कीजिए और आपका जो है चार्ज हो जाएगा, इसमें कोई इश्यूज़ नहीं होगा। तो I hope जो भी मेरे क्वेश्चंस किए थे व्यूअर्स ने कि इसमें कौन सा चार्जर यूज़ करना चाहिए, उनका डाउट क्लियर हो गया होगा। तो आप इन सब चार्जर का यूज़ करके अपने फ़ोन को, वॉच को जो आसानी से चार्ज कर सकते हैं। So till now thanks for watching video. Video अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर एंड चैनल पर नए होंगे तो इसी तरह के वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे वीडियोज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम इसी तरह से टेक unbox एंड tutorial से रिलेटेड ढेर सारी वीडियोज़ लाते रहते हैं।